Friends, अभी कुछ दिनों से एसबीआई ने उसका योनो एप्लीकेशन का बैंकिंग प्रक्रिया को थोड़ा चेंज कर दिया है और वो ये है कि हर एप्लीकेशन यूज़र को हर दो महीने में अपने पुराना यूज़र आईडी को चेंज करके न्यू यूज़र आईडी क्रिएट करना होगा। तो फ्रेंड्स, अपने जानकारी के लिए हमारा वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और साथ ही साथ हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम ऑनलाइन के through new user ID password create करके फिर से योनो एप्लीकेशन में लॉगिन होके देखते हैं।
पहले तो अपना मोबाइल या लैपटॉप में कोई भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना। ओपन होने के बाद सर्च बार में ऑनलाइन एसबीआई लिख के सर्च कर देना। सर्च करने के बाद देखिए यहाँ सबसे पहले स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लिखा हुआ है। आपको simple State Bank of India पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ फिर से पर्सनल बैंकिंग लॉगिन पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ right side continue to login लिखा हुआ है, आपको सिंपल यहाँ क्लिक करना है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि जब भी हम इसी प्रकार का जानकारी वीडियो डालेंगे वो सबसे पहले आपको मिल जाएगा। तो फिर चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। यहाँ अपना योनो एप्लीकेशन का पुराना यूज़र आईडी को डाल दीजिए और नीचे यहाँ अपना पुराना पासवर्ड को डाल दीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ नीचे का कैप्चा कोड को ठीक से भर दीजिए और लॉगिन बटन पर क्लिक कर दीजिए। आपका लॉगिन बटन पर क्लिक करते ही फ्रेंड्स आपको इस प्रकार का इंटरफेस शो करेगा और वेरीफाई के लिए फ्रेंड्स आपके मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आएगा। अगर कुछ वजह से आपके मोबाइल में ओटीपी नहीं गया तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ click here to resend the OTP लिखा हुआ है, आपको यहाँ क्लिक करना है तो आपके मोबाइल में ओटीपी आ जाएगा। आप उस ओटीपी को यहाँ अच्छे से भर लेना है और सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पर क्लिक करते ही फ्रेंड्स आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस शो करेगा। उसके बाद फिर से यहाँ अपना ओल्ड लॉगिन पासवर्ड को डाल देना है और उसका नीचे न्यू लॉगिन पासवर्ड क्रिएट करना है। मैं एक पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ। यहाँ थोड़ा ध्यान रखना फ्रेंड्स, जब आप न्यू पासवर्ड क्रिएट करेंगे तो वो पासवर्ड लेटर और सिंबल में होना चाहिए। जो पासवर्ड को आपने पहले क्रिएट किए वही पासवर्ड को आप यहाँ दोबारा टाइप कर दीजिए। पासवर्ड को टाइप करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिए।
सबमिट बटन पर क्लिक करते ही आपके रजिस्टर मोबाइल में एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को आप यहाँ अच्छे से भर दीजिए। अगर कुछ वजह से आपके मोबाइल में ओटीपी नहीं गया तो click here to resend OTP करके आपके मोबाइल में फिर से ओटीपी भेज सकते हैं। तो ओटीपी डालने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिए। आपके सबमिट बटन पर क्लिक करते ही फ्रेंड्स आपके न्यू पासवर्ड क्रिएट हो जाएगा। देखिए यहाँ लिखा हुआ है, dear customer your password has been update successful. तो आपका न्यू पासवर्ड क्रिएट हो गया फ्रेंड्स। आप सिंपल यहाँ क्लोज बटन पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद फिर से अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए और फिर से एस बी आई ऑनलाइन लिख कर सर्च कीजिए। उसके बाद स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर जाइए, फिर से लॉगिन पर क्लिक कीजिए, फिर से कंटिन्यू टू लॉगिन पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ अपना यूज़र नेम को टाइप कर दीजिए। टाइप करने के बाद यहाँ अपना न्यू पासवर्ड को डाल दीजिए। उसके बाद नीचे यहाँ इस कैप्चा कोड को भर दीजिए। उसके बाद लॉगिन पर क्लिक कर दीजिए। लॉगिन पर क्लिक करते ही आपके मोबाइल में फिर से एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को यहाँ डाल के सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। सबमिट बटन पर क्लिक करते ही आपके सामने आपके प्रोफाइल शो करेगा। यहाँ देखिए ऊपर ट्रांजैक्शन लिखा हुआ है, यहाँ क्लिक करेंगे तो आपने 10 ट्रांजैक्शन देख सकते हैं। और यहाँ अवेलेबल बैलेंस लिखा हुआ है, यहाँ क्लिक करेंगे तो आपने बैलेंस कितना है वो देख सकते हैं। और यहाँ देखिए यहाँ ब्रांच लिखा हुआ है, ये अपना ब्रांच का नेम है। और यहाँ देखा ये अपना अकाउंट नंबर लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।